Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. सभी बच्चों का स्वागत है मेरे चैनल पे और यहाँ पर हम अभ्यास कर रहे हैं प्रश्न पत्र क्रमांक चार का। इसके पहले तीन सैंपल पेपर जो है एज अ प्रैक्टिस मैं सॉल्व करवा चुका हूँ पूरे पूरे। यदि आपने नहीं देखे हैं तो आप यूट्यूब वीडियो सेक्शन पे जा कर के उन पेपर्स को विजिट कर सकते हैं, देख सकते हैं। तो तीन पेपर इसके पहले हो चुके हैं और अब हम आ चुके हैं प्रश्न पत्र क्रमांक चार पर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बोर्ड की स्कीम आप जानते ही हैं। सबसे पहले हमको यहाँ पर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं प्रश्न क्रमांक एक में सही विकल्पों के चुनाव से। पहला क्वेश्चन, बिंदु आवेश क्यू के कारण आर दूरी पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता आपको बतानी है। तो बहुत ही सिंपल सवाल क्वेश्चन है ये। इसका करेक्ट आंसर होगा टू, यानी E is inversely proportional to R square. Okay yes, क्योंकि आर स्क्वायर के साथ ये वेरी करता है। धारा के चुंबकीय प्रभाव की खोज किसने की थी? हैंस क्रिश्चियन ओर्स्टेड ने की थी। चुंबकीय फ्लक्स का एसआई मात्रक क्या है? देखिए चुंबकीय फ्लक्स का एसआई मात्रक वेबर है। देन निर्वात में चुंबकीय विद्युत चुंबकीय तरंगों का जो वेग हुआ करता है, निर्वात में विद्युत चुंबकीय तरंगों का वेग c equal to one upon under root mu naught और एप्सिलॉन नॉट हुआ करता है। तो करेक्ट आंसर इसका फर्स्ट होगा सी। देन इसके बाद अगला क्वेश्चन है, ज्यामितीय छाया में प्रकाश का अति अतिक्रमण को क्या कहते हैं? ज्यामितीय छाया में प्रकाश का जो अतिक्रमण होता है उसको हम विवर्तन कहते हैं। ओके, एक फोटॉन की ऊर्जा तीन इलेक्ट्रॉन वोल्ट है। फोटॉन का तरंग दैर्ध्य आपको बताना है। तो फोटॉन की ऊर्जा है तीन इलेक्ट्रॉन वोल्ट और आपको फोटॉन का तरंग दैर्ध्य बताना है। तो देखिए इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे। एक्चुअली देखिए फोटॉन जो होता है वो रेडिएशन प्रॉपर्टी रखता है, तो इसको हम कैसे करेंगे, हमको इसको सॉल्व करना पड़ेगा E equal to H nu. ये डी ब्रॉगली के, सॉरी ये मैटर वेव यानी कि क्या कहते हैं उन कड़क, मैटर वेव यानी कि कौन सी तरंगें होती हैं, अभी आया था ना मैटर वेव यानी कि हाँ द्रव्य तरंग, द्रव्य तरंगों के सिद्धांत से सॉल्व नहीं होगा, ये E equal to H nu से सॉल्व होगा। और आप जानते हैं E इक्वल टू होता है एच सी बाई लैम्डा, तो लैम्डा इक्वल टू कितना हो जाएगा, लैम्डा इक्वल टू हो जाएगा H C by E. Okay, तो लैम्डा की वैल्यू निकालनी है आपको। एच कितना होता है six point six into ten की पावर माइनस थर्टी फोर, और आपके पास सी कितना होता है थ्री इंटू टेन की पावर एट जो कि स्पीड ऑफ लाइट है, और ई जो आपको एनर्जी दी गई है वो तीन इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, मतलब थ्री और एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट में कितना होते हैं वन पॉइंट सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन जूल हुआ करते हैं। ओके यस, तो इसको सॉल्व कर दीजिए और इसको सॉल्व करेंगे तो आंसर आएगा four hundred two point five nanometre, मतलब इंटू टेन की पावर माइनस नाइन मीटर। तो इसका करेक्ट ऑप्शन है option number two, four hundred two point four hundred twelve, sorry four hundred twelve point five nanometre. चलिए अब इसके बाद है आपको बताया जा रहा है कि एक ग्राम पदार्थ के समतुल्य, ओके, तो आपको एक ग्राम पदार्थ के समतुल्य जो एनर्जी निकलती है, आपने नाभिकीय भौतिकी में पढ़ा होगा, ये कितनी होती है, ये होती है नाइन इंटू टेन की power thirteen joule. Okay, nine into, ये इंटू मल्टीप्लाई है, this is equals to nine multiply by ten की पावर थर्टीन जूल। तो ये एक ग्राम के equivalent by the formula E equal to M C square से इसको हम सॉल्व करते हैं। ओके, <clears throat> तो कितना आता है, नाइन इंटू टेन की पावर थर्टीन जूल निकला करती है एक ग्राम की एनर्जी। ओके, यस, ठीक है, कैसे निकाल सकते हैं, देखिए वन ग्राम है तो वन अपॉन वन थाउजेंड हो जाएगा, और इसको जब आप एनर्जी थ्री इंटू टेन की पावर एट का होल स्क्वायर कर दो, अभी आप सॉल्व कर लोगे, है ना, सो इसका स्क्वायर कर दोगे तो नाइन आ जाएगा, और ये कितना है थ्री इंटू टेन की पावर दस की पावर आठ सोलह है, मतलब नाइन इंटू दस की पावर सोलह हो गया, बटे कितना हो गया एक हज़ार, तो तीन जीरो कैंसिल हो गया, तो आंसर कितना आ गया नाइन इंटू टेन की पावर थर्टीन जूल। तो करेक्ट आंसर इसका कितना होगा, डी होगा। तो ये हो गया। चलिए क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। कह रहा है कि दो समांतर चालकों में अगर एक ही दिशा में धारा प्रवाहित की जाए तो वो एक दूसरे को क्या करते हैं, आकर्षित करते हैं। जी हाँ, एक दूसरे को अट्रैक्ट किया करते हैं। धारावाही वृत्ताकार कुंडली के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र उसके तल के क्या होता है, लंबवत होता है। उसके तल के क्या होता है, लंबवत होता है। आपने देखा होगा धारावाही वृत्ताकार कुंडली, इसका चुंबकीय क्षेत्र कुछ इस तरीके से जाता है। नेक्स्ट, एक इलेक्ट्रॉन चुंबकीय क्षेत्र के कैसा गति करता है, उस पर कोई बल, अगर वो समांतर गति करेगा तो उस पर कोई बल नहीं लगेगा। तो यहाँ पे आंसर क्या आएगा, अगर समांतर गति करेगा तो उस पर कोई बल नहीं लगता है। यदि किसी प्रत्यावर्ती धारा में परिपथ में ऊर्जा व्यय की दर शून्य हो तो परिपथ की धारा को कहते हैं, इसको बोलते हैं वाटहीन धारा। अगर आपकी धारा में कोई ऊर्जा व्यय ना हो, धारा में ऊर्जा व्यय की दर शून्य हो तो इसको बोलते हैं कैसी धारा, इसको बोलते हैं हम वाटहीन धारा। ओके, ये वाटहीन धारा कहलाती है। ट्रांसफार्मर किस सिद्धांत पर, ट्रांसफार्मर जो होता है अन्योन प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है। ओके, तो यहाँ पर क्या आएगा, अन्योन प्रेरण आ जाएगा। देन इसके बाद कुंडली में प्रेरित धारा की दिशा किसके नियम से, लेंज के नियम से। एक मिनट एक मिनट, कुंडली में प्रेरित धारा की दिशा, एक तो लेंज का नियम होता है, दूसरा फ्लेमिंग का दायां हाथ का नियम, फ्लेमिंग के दाएँ हाथ का नियम। जी हाँ, तो ये दो सिद्धांत है जिससे आप जो है फाइंड कर सकते हैं। प्रकाशीय तंतु किस सिद्धांत पर आधारित है भाई, पूर्ण आंतरिक परावर्तन, पूर्ण आंतरिक परावर्तन, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, पूर्ण आंतरिक परावर्तन के सिद्धांत पर प्रकाशिक तंतु की घटना आधारित है। ये हो गया। देन इसके बाद चलते हैं, देखिए सही जोड़ियां बनाना है आपको। तो ये तो पूरा का पूरा कुछ तो क्वेश्चन इसमें आपको इसके एटम के दिखाई दे रहे हैं। चलिए आइए देखते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन कहा गया है कि रिडबर्ग नियतांक कितना हुआ करता है। चलिए थोड़ा छोटा कर लिया हमने इसको। अब आपको बताना है कि इसमें रिडबर्ग नियतांक कितना हुआ करता है। यस, पूरे के पूरे ऑप्शन सब हमारे सामने हैं। फर्स्ट आपको बताना है कि रिडबर्ग नियतांक कितना होता है। तो ये देखिए रिडबर्ग नियतांक ये हुआ करता है एम ई की power four eight epsilon naught C H cube. सबसे बड़ा यही दिख रहा है तो रिडबर्ग नियतांक यही है। बोहर की त्रिज्या की बात पूछी गई कि बोहर की त्रिज्या क्या होती है। देखिए बोहर की त्रिज्या यहाँ पे क्या हो सकती है, बोहर त्रिज्या मतलब हाइड्रोजन के परमाणु के प्रथम जो सेंटर पे जो एनर्जी होती है, सॉरी पहले ऑर्बिट के लिए, उसको क्या बोलते हैं? बोहर त्रिज्या। तो ये देखिए, ये बोहर त्रिज्या का फॉर्मूला ये है। ओके, यस। अब फोटोन का संवेग, तो फोटोन का संवेग ये देखिए अभी अभी निकाला था हमने, P equal to H upon lambda, photon का संवेग। ओके, आइंस्टाइन का प्रकाश विद्युत समीकरण ये सामने दिख रहा है बहुत आराम से। प्रतिरोधकता ताप गुणांक कितना होता है? ये हुआ करता है फा। सेल का आंतरिक प्रतिरोध कितना होता है? देखिए सेल का आंतरिक प्रतिरोध ये हुआ करता है। Okay, small R equal to E upon V minus one into capital R, ये हुआ करता है। धारा घनत्व कितना हुआ करता है? धारा घनत्व देखिए सबसे ऊपर बैठा है, एन ई वी डी हुआ करता है। तो ये सारे के सारे मैच हो चुके हैं। ओके, देन इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर चार, ताप वृद्धि के साथ अर्धचालक की चालकता में क्या परिवर्तन होता है? तो आंसर क्या होती है? अर्धचालक की चालकता जो होती है ताप वृद्धि के साथ बढ़ती है। पीएन संधि में अवक्षय परत की मोटाई किस कोटि की होती है? ओहो, ये तो रटने वाला क्वेश्चन है, इसको याद कर लीजिए। ये होती है टेन की power minus seven metre, okay, है ना, टेन की पावर माइनस सेवन मीटर, या इसी को बोलते हैं हंड्रेड नैनोमीटर। ओके, इसी को बोलते हैं हंड्रेड नैनोमीटर, टेन की पावर माइनस सेवन मीटर भी हुआ करती। किस अभिनति में पीएन संधि डायोड का प्रतिरोध बहुत अधिक होता है? तो पश्च अभिनति, इसको पश्च अभिनति भी बोलते हैं, है ना, अग्र अभिनति, पश्च अभिनति आप जानते होंगे। इसको पश्च दिशिक अभिनति भी बोलते हैं, पश्च बोल दो या पश्च दिशिक बोल दो, बात एक ही बराबर है। यंग के द्विलिष्ट प्रयोग में किस रंग के लिए फ्रिंज की चौड़ाई कम होगी? तो देखिए आप फ्रिंज की चौड़ाई का फॉर्मूला होता है beta is equal to lambda D by small D. तो लैम्डा सबसे कम ले लीजिए, किसका होता है? बैगनी कलर का, तो बैगनी कलर की जो फ्रिंज की चौड़ाई होगी वो सबसे कम होगी। पतली फिल्म के रंग का क्या कारण है? जो बुलबुले में पतली फिल्म बन जाती है अलग अलग कलर की, उसका कारण होता है व्यतिकरण। ओके, इनका कारण होता है व्यतिकरण। विद्युत चुम्बकीय स्पेक्ट्रम के विभिन्न नामों में आवृत्ति के बढ़ते क्रम में लिखे, बहुत बढ़िया। तो यहाँ पर जो है विद्युत चुम्बकीय स्पेक्ट्रम के विभिन्न भागों के नाम आवृत्ति के बढ़ बढ़ते क्रम में लिखना है, मतलब कि आपको जितने भी यहाँ पर हैं <clears throat> आवृत्ति के क्रम में आपको लिखते जाना है, है ना, जो जो आपकी विद्युत चुम्बकीय तरंगें होती हैं विभिन्न भागों के नाम आवृत्ति के बढ़ते क्रम में। तो ये तो मेरे ख्याल से एक मार्क्स का होना नहीं चाहिए था, फिर भी हो गया है, कोई बात नहीं, लिख देते हैं। देखिए सबसे पहले कौन सी आती है? सबसे पहले आती है रेडियो तरंग, फिर उसके बाद में आती है कौन सी? माइक्रो, फिर उसके बाद में कौन सी आती है? उसके बाद में आती है अवरक्त, अवरक्त के बाद में आती है दृश्य, दृश्य के बाद में आती है एक्सरे, हाँ अब सॉरी, उसके बाद आती है परावैगनी आती है, परावैगनी के बाद में एक्सरे आती है और एक्सरे के बाद आती है गामा रे। ठीक है, चलिए विद्युत चुम्बकीय स्पेक्ट्रम छठवां क्वेश्चन हो गया। स्पेक्ट्रम में किस भाग की भेदन क्षमता सबसे ज्यादा होती है? अगर भेदन क्षमता की बात कर रहे हो तो गामा किरणों की भेदन क्षमता सबसे क्या होती है? ज्यादा होती है।
चलिए तो ये वाला पार्ट कंप्लीट हो गया है। अब इसके बाद किसी विद्युत ध्रुव के द्विध्रुव आघूर्ण को परिभाषित करिए, यह अदिश राशि है या सदिश? तो बिल्कुल ये सदिश राशि, क्योंकि इसकी दिशा जो होती है नेगेटिव क्यू से लेकर प्लस क्यू की तरफ हुआ करती है, ये सदिश राशि है। ओके, और किसी इसको परिभाषित भी कर रखा हमने, जो पूरे हमारे लेक्चर बने हुए उसमें देख सकते हैं आप कि किसी एक आवेश का परिमाण तथा इन दोनों आवेशों के बीच के दूरी के गुणनफल को विद्युत ध्रुव का आघूर्ण कहते हैं। विद्युत फ्लक्स परिभाषित कीजिए तो है ना, एक क्षेत्रफल से निकलने वाली प्रति एकांक क्षेत्रफल से गुजरने वाली बल रेखाओं की विद्युत बल रेखाओं की संख्या को विद्युत फ्लक्स बोलते हैं। चलिए अनुगमन वेग को परिभाषित कीजिए और इसके लिए धारा और अनुगमन वेग में संबंध लिखिए। तो विद्युत क्षेत्र अप्लाई किए जाने पर है ना, क्षेत्र की दिशा में के विपरीत जो होते हैं इलेक्ट्रॉन जो होते हैं वो गमन करते हैं, उस वेग को जिसका औसत वेग से गमन करते हैं उसको हम अनुगमन वेग बोलते हैं। विशिष्ट प्रतिरोध या प्रतिरोधकता की परिभाषा लिखते हुए इनका एसआई मात्रक या विमी सूत्र भी लिखिए। तो आपको R equals to rho L upon A होता है, तो rho equals to R A by L. अब आपको परिभाषा लिखनी है तो ए और एल को एक, एक से एकांक इकाई ले लीजिए, तो मतलब एल बराबर वन मतलब एक मीटर की कंडक्टर में अगर एक सेंटीमीटर स्क्वायर एक मीटर स्क्वायर एरिया है तो उसका जो प्रतिरोध होता है वो विशिष्ट प्रतिरोध कहलाता है। इसकी इकाई आप बना सकते हैं, ओम मीटर हो जाएगी इसकी इकाई, और विमी सूत्र भी आप बना लीजिए। चल चलिए अगला क्वेश्चन, चल कुंडल धारा मापी में कुंडली के गर्म कुंडली के मध्य नर्म लोहे का क्रोड क्यों रखते हैं? अगर नर्म लोहे का क्रोड रखेंगे तो इसकी जो परमिबिलिटी यानी कि चुंबकशीलता होती है ज़्यादा होती है, जिससे कि इसके अंदर से जाने वाली फ्लक्स बल रेखाओं की संख्या बढ़ जाती है और यह सेंसिटिव हो जाता है, अच्छा कार्य करता है। धारामापी में चुंबक के ध्रुव अवतल क्यों बनाए जाते हैं? जिससे कि जो कुंडली बेलनाकार होती है इस पर मिल पड़ने वाला चुंबकीय क्षेत्र जो होगा वो कैसा होगा, त्रिज्यीय होगा, तो 90 डिग्री बनाएगा और इस पर आघूर्ण अधिकतम लगेगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर एट, एक सौ ओम का प्रतिरोधक 220 वोल्ट और 50 हर्ट्ज की आपूर्ति से संयोजित है, परिपथ में आरएमएस धारा का मान कितना है? तो देखिए यहाँ पर आपको आरएमएस धारा निकालनी है I R M S. तो सबसे पहले आप देखिए I zero by root two है, तो आप आई जीरो निकालेंगे। आई जीरो कैसे निकालेंगे, we zero by Z से। ओके, तो देखिए आपके पास में आरएमएस की वैल्यू जो वोल्टेज है 220 है, तो यहाँ पे we not कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा two twenty root two. Okay, ये we zero हो गया। अब इसके बाद में आपका जो प्रतिरोधक पचास हर्ट्ज की आपूर्ति है, इससे कोई मतलब नहीं है। हाँ, ये सौ ओम का है तो इसको डिवाइड कर दीजिए तो आपके पास में I zero equal to two twenty root two upon कितना आ जाएगा, हंड्रेड आ जाएगा। ओके, अब आपके पास I R M S निकालना है तो I R M S equal to I zero by root two है ना, I zero by root two, तो रूट टू का डिवाइड कर देंगे तो आपके पास में I R M S आ जाएगा। प्रत्येक चक्र में कुल कितनी नेट शक्ति व्यय होती है? तो भाई साहब आंसर इसका आएगा क्या, अल्टरनेटिव सप्लाई है, जीरो शक्ति व्यय होगी। अगला क्वेश्चन, एसी का आपूर्ति का शिखर मान 300 वोल्ट है, आरएमएस वोल्ट तक कितनी होगी? तो देखिए शिखर मान दिया है तो I R M S कितना हो जाएगा, 300 अपॉन रूट टू हो जाएगा। परिपथ में धारा का आरएमएस मान इतना है और शिखर धारा कितनी होगी, तो इसका शिखर धारा हो जाएगी टेन रूट टू।
चलिए ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। पूर्ण आंतरिक परावर्तन की शर्तें, प्रकाश किरण सघन से विरल में जानी चाहिए और आपतन कोण का मान क्रांतिक कोण से ज़्यादा होना चाहिए, तभी पूर्ण आंतरिक परावर्तन होगा। दाढ़ी बनाने या मेकअप करने के लिए अवतल दर्पण का उपयोग क्यों किया जाता है? क्योंकि अगर चेहरा ध्रुव, जैसे आपके वस्तु जो ध्रुव और अगर ध्रुव और फोकस के मध्य में है तो इसका आवर्धित प्रतिबिंब बनता है, आभासी बनता है, इसलिए इसका उपयोग करते हैं। अगला, प्रकाश विद्युत प्रभाव को परिभाषित कीजिए तथा इनसे संबंधित आइंस्टाइन का समीकरण करवाइए, ये मैंने करवा रखा है। द्रव्य तरंगों की कोई दो विशेषताएं आप बता सकते हैं, मैंने करा रखी है। ओके, हाइड्रोजन परमाणु केवल एक इलेक्ट्रॉन है तथा उसके उत्सर्जन स्पेक्ट्रम में कई रेखाएं होती हैं। क्यों? क्योंकि भाई आपके पास जो इलेक्ट्रॉन होता है वो कई प्रकार के सेल में विचरण कर सकता है। ओके, और जितने वो ट्रांजिशन करेगा, जितने वो संक्रमण करेगा, उसमें उतनी स्पेक्ट्रमी रेखाएं बनेगी। यदि परमाणु में इलेक्ट्रॉन अपनी कक्षा में स्थिर हो तो क्या होगा? तो उस पर जो बल लगेगा सीधे उसे नाभिक की तरफ अंदर खींच लेगा और परमाणु का अस्तित्व खत्म हो जाएगा। नाभिकीय विखंडन तथा नाभिकीय संलयन में दो मुख्य अंतर, तो इसमें देखिए नाभिकीय विखंडन में जो भारी नाभिक होता है वो दो छोटे छोटे नाभिक में टूटता है और इसमें जो दो छोटे नाभिक होते हैं वो जुड़ करके एक भारी नाभिक का निर्माण किया करते हैं। नाभिकीय विखंडन के बेसिस पर न्यूक्लियर बॉम्ब बनाया जाता है और नाभिकीय फिजन, फ्यूज़न यानी संलयन के बेसिस पर हाइड्रोजन बॉम्ब बनाया जाता है। आप ये दो अंतर लिख सकते हैं। चलिए ये हो गया। नेक्स्ट देखिए, हाँ, give reason for nuclear fission only neutron is preferred, क्योंकि न्यूट्रॉन जो होते हैं वो चेन रिएक्शन दिया करते हैं। ओके, और आसानी से इनका वेट ज़्यादा होता है तो ये मोमेंटम गेन, मतलब कि क्या संवेग गेन कर लेते हैं, है ना। The nuclear fusion could be not used as an experimental and controlled source fusion until now in the earth. हाँ, तो आपको बताना है कि यहाँ पर जो न्यूक्लियर फ्यूज़न है उसको आप जो एक्सपेरिमेंटल एंड कंट्रोल्ड सोर्स नहीं है, क्योंकि इसमें नाभिक जो होते हैं वो धनावेशित होते हैं और नाभिक के धनावेशित को ख़त्म करने के लिए फ्यूज़न में बहुत ज़्यादा एनर्जी की जरूरत पड़ती है जो प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं हो पाती है। चलिए अगला क्वेश्चन है, establish an expression for the capacitance of the parallel plate capacitor, मतलब कि समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता के लिए व्यंजक स्थापित करना है। सो सिंपल डेरिवेशन मैंने करा रखा है, C equal to epsilon naught A by D का कर लीजिए। गॉस की प्रमेय लिखिए, सिद्ध कीजिए, तो phi is equal to Q upon epsilon naught आपको सिद्ध करना है। एक गॉसियन सरफेस बनाइएगा, फिर उसके बाद ये प्रमेय सिद्ध करनी पड़ती है। किसी विद्युत परिपथ के लिए किरचॉफ का नियम, दो नियम होते हैं, लिख डालिए। किरचॉफ के नियमों के आधार पर Wheatstone सेतु P upon Q equal to R upon S आपको डेवलप करना है, ये भी कर डालिए। क्वेश्चन नंबर 15, 10 वोल्ट वाली बैटरी जिसका आंतरिक प्रतिरोध इतना किसी प्रतिरोधक से संयोजित है, यदि परिपथ में धारा का मान 0.5 है तो प्रतिरोधक की प्रतिरोध क्या होगा जबकि परिपथ बंद है, तो सेल की टर्मिनल वोल्टता क्या होगी। आपको निकालना है V equal to E minus I R. उसके पहले आपको आई निकालना पड़ेगा, तो I is equal to कितना निकलेगा, I equal to निकलेगा E upon capital R plus small R. यहाँ से आपके पास में देखिए धारा का मान दिया हुआ है तो आप कैपिटल आर निकाल लेंगे, कैपिटल आर निकालने के बाद आप टर्मिनल वोल्टेज निकाल लेंगे, तो दो पार्ट में एक क्वेश्चन हो जाएगा। चलिए ये क्वेश्चन मैंने आपको ऑलरेडी करा रखा है, इसमें दो सिचुएशन होती हैं। ओके, पहली सिचुएशन ज़ीरो से लेकर के ट्वेंटी सेवन डिग्री सेंटीग्रेड तक जाएगी और दूसरी जो है ज़ीरो से लेकर के एक अननोन टेम्परेचर तक जाएगी। सॉरी कितना टेम्परेचर है? हाँ तो वो टेम्परेचर पता नहीं है है ना? हमको ताप निकालना है तो अननोन टेम्परेचर आप टी लेकर के इसको लगा दीजिएगा। फॉर्मूला कैसा लगेगा? R T equal to R zero one plus alpha delta T, ये फॉर्मूला लगा करके इसको सॉल्व कर सकते हैं आप। ओके, चलिए फोकस दूरी के लिए कंपोजिट फोकस दूरी दो लेंस लेकर के हमको दो बार लगता है, क्या कौन सा नियम लगता है? दो बार लेंस का समीकरण लगता है दो बार और आ जाता है one upon F equal to one upon F one plus one upon F two. किसी गोली दर्पण के लिए दर्पण सूत्र की स्थापना करना है तो क्या रूल होता है? One upon F equal to one upon U plus one upon V. P N संधि डायोड क्या है? पी एन डायोड की कार्यविधि अग्र अभिनति और पश्च अभिनति में विद्युत आरेख खींचकर बनाइए। तो तो देखिए आपको करना क्या है, यहाँ पर वी और आई के बीच में कैरेक्टरिस्टिक्स बनानी है। अग्र अभिनति में ऐसा होता है, पश्च अभिनति में कुछ इस तरीके का कर्व हुआ जाता है। दिष्टकरण क्या है? एसी को डीसी में बदलने वाली प्रोसेस को दिष्टकरण कहते हैं। विद्युत परिपथ खींचकर पीएन डायोड की पूर्ण तरंग दिष्टकारी की क्रिया समझाइए। तो पीएन डायोड का पूर्ण तरंग दिष्टकारी जिसमें दो डायोड यूज होते हैं, एक ऊपर और एक नीचे, यहाँ पर आपका ट्रांसफार्मर इस्तेमाल होता है। इसको बना करके पूरा का पूरा प्रोसेस कर दीजिए जो जो जिन बिंदुओं पर मांगा गया है। चलिए अगला देखिए, ट्रांसफार्मर का वर्णन निम्न बिंदुओं के आधार पर कीजिए। नंबर वन सिद्धांत, तो ये अन्योन्य प्रेरण के सिद्धांत पर काम करता है। ट्रांसफार्मर के प्रकार दो प्रकार है ना होते हैं, एक उच्चाई और एक अपचाई। प्रणमन अनुपात के सूत्र का निगमन तो मैंने इसका बताया था, E two upon E one is equal to N two upon N one is equal to I one upon I two. ये आ गया था प्रणमन अनुपात, इसको के बोलते हैं। नामांकित रेखा चित्र भी आप बना सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चलिए अगला देखिए, प्रत्यावर्ती धारा जनित्र का वर्णन निम्न शीर्षकों के आधार पर करना है। सिद्धांत तो किस पर सिद्धांत पर काम करता है? यह अन्योन प्रेरण यानी कि फैराडे के नियम अन्योन प्रेरण के सिद्धांत पर काम करता है। चलिए मुख्य भागों के नाम बताना है आपको, तो इसमें जो जो भाग होते हैं, आर्मेचर होता है, कॉइल होती है, पोल चुंबक हुआ करते हैं इसमें, ओके, और क्या होता है इसमें स्प्लिट स्लिप रिंग हुआ करती हैं। कार्यविधि आपको बताना है किस तरीके से कार्य करता है, तो ये देखिए इस तरीके से इसको रख दिया जाता है। हाँ, ये फ्लेमिंग के दाएँ हाथ के नियम के सिद्धांत पर ये कुंडली घुमा करती है, ठीक है। और इसमें आप जो है आप मैकेनिकल एनर्जी यानी कि यांत्रिक ऊर्जा देते हैं और ये इसको किस बदल देती है आपकी विद्युत ऊर्जा में। चलिए अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 19, संयुक्त सूक्ष्मदर्शी बनाने की विधि का वर्णन। संयुक्त सूक्ष्मदर्शी का वर्णन निम्न शीर्षकों के अंतर्गत प्रतिबिंब बनने की व्यवस्था का किरण आरेख आपको बताना है, तो दो लेंस इस्तेमाल हुआ करते हैं इसमें, बना डालिए। आवर्धन क्षमता के सूत्र की स्थापना कीजिए जबकि अंतिम प्रतिबिंब स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर हो और दूसरा कहाँ पर बने, अनंत पर बने। तो दोनों डायग्राम आपको, दोनों क्वेश्चन आपको कराए गए हैं, इनको हटा कर डालिए। अगला देखिए, इसके बाद आया है एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप, खगोलीय दूरदर्शी का वर्णन निम्न शीर्षकों के आधार पर करिए। प्रतिबिंब बनने की व्यवस्था का किरण आरेख, दूसरा आवर्धन क्षमता के सूत्र की स्थापना ताकि अंतिम प्रतिबिंब स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर बने या अनंत पर बने। तो ये टोटल ये सब कुछ मैंने करवा रखा है। ये आप हम जो आपको जो मैंने चैप्टर्स पढ़ाए हैं अभी भी वो चैप्टर्स आपको मिल जाएंगे। लाइब्रेरी में जा कर के वीडियो गैलरी बनी हुई है, वहाँ पर वीडियो लाइब्रेरी से आप चैप्टर निकाल लीजिए और वहाँ से यदि कुछ पढ़ना हो आपको तो जल्दी से पढ़ लीजिए, ठीक है। तो ये हमारे चारों पेपर हमने एक तरीके से मोटे तौर पे हमने करा दिए हैं। I hope कि अब आपसे जो पेपर आने वाला आपको बहुत अच्छे से आपको बन जाएगा। So thank you so much for being with Lokesh sir, unlimited study zone. Have a nice day, bye bye, जय हिंद, जय।